कुछ समय बाद आप लोगों की जो पीटीटी की लिस्ट है वो आने वाली है। कहने का मतलब ये है गाइस कि पाँच बजे आप लोगों की पीटीटी की लिस्ट आ रही है और थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट का, पंद्रह से बीस मिनट का इंतज़ार कर लीजिए, आप लोगों की लिस्ट आ रही है। और कुछ ही समय के बाद यानी कि पंद्रह से बीस मिनट के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, आपको कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है, कितने नंबर वालों को कॉलेज अलॉट हुआ है। और अभी तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि इतने नंबर में कॉलेज नहीं मिलेगा। वो पिछले साल की तुलना में इस बार की तुलना कर रहे हैं कि पिछले साल मेरे नंबर इतने थे, हमको कॉलेज नहीं मिला था। अब देखिएगा कि मेरी बात में कितनी सच्चाई है, जो मैंने आप लोगों को बताया है कि इतने नंबर में आप लोगों को कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो तो लिस्ट आने के बाद ही आप लोगों को पता चल जाएगा। पाँच बजे में मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट बचे हुए हैं, दस मिनट मान लीजिए, पंद्रह मिनट मान लीजिए, बीस मिनट मान लीजिए, फिलहाल जितना भी टाइम बचा हो, कुछ समय के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको कॉलेज अलॉट हुआ है या फिर नहीं अलॉट हुआ है। अगर हम नंबर की अगर हम बात करें गाइस, तो मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था कि अगर साइंस में जिन बच्चों के 350 प्लस नंबर बन रहे हैं, ये हमारा खुद का अनुमान है, 350 प्लस नंबर बन रहे हैं, आप किसी भी कैटेगरी से अगर हो, होते हैं तो आपको कॉलेज मिल सकता है। आर्ट्स की बात करें, आर्ट्स में अगर आपके 330 प्लस नंबर बन रहे हैं तो आपको कॉलेज मिल सकता है। थोड़ी देर में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अब एक कुछ समय पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था एक, वही करीब ये मान लीजिए दो बजे मैंने करीब वीडियो अपलोड किया था, शायद दो बजे नहीं बारह से एक बजे के बीच में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था। टाइमिंग मुझे मतलब ठीक से कहने का मतलब ध्यान नहीं है हमको कि मैंने कितने समय पहले वीडियो अपलोड किया था। तो उसमें जो भी कमेंट्स बच्चों के आए थे, तो देख लेते हैं क्या क्या कमेंट्स बच्चों के आए हैं। हाँ, विनीत कुमार जी बोल रहे हैं, तो कहूँ अब मैं क्या करूँ, तो कहोगे अब मैं क्या करूँ, पता नहीं ये क्या बोल रहे हैं। लुक बेबी वर्मा, सर मैंने बीए प्राइवेट्स किया है और टीसी की ज़रूरत है क्या? मेरे दो सौ छियासी नंबर हैं, एससी से हूँ, क्या कॉलेज मिल सकता है? फर्स्ट लिस्ट में तो चांस हमको कम लग रहे हैं। अगर आपको मेरी बात पर बिलीव अगर ना हो तो लिस्ट थोड़ी देर में आ रही है पाँच बजे, आप चेक कर लीजिएगा कि हमारी बात में कितनी सच्चाई है, कितनी सच्चाई नहीं है। टीसी की तो आवश्यकता होगी, अगर आप कहीं पर भी एडमिशन लेते हैं तो जाहिर सी बात है टीसी लगेगी, बिना टीसी के एडमिशन कैसे होगा। कल्पना गोस्वामी, इनका सवाल है, सर मेरे दो सौ छियासी नंबर हैं और आर्ट्स से हूँ और ओबीसी कैटेगरी हूँ, क्या कॉलेज मिलेगा क्या सर? फर्स्ट लिस्ट में चांस बहुत ही कम है फ़िलहाल।
सुजाता चौधरी, सर मैंने ग्रेजुएशन और बीएड के बीच एक साल का गैप आ चुका है। सुजाता चौधरी जी, मैं आपके सवाल का जवाब कई बार दे चुका हूँ और आप बार बार वही कमेंट्स करती हैं। मैं आपके सवाल का जवाब फिर से दे रहा हूँ सुजाता चौधरी जी। आपका सवाल कि ग्रेजुएशन के बीच में एक साल का गैप है, क्या मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी? स्कॉलरशिप तो मिलेगी आपको, एक साल का गैप हो चाहे दो साल का गैप हो चाहे पाँच साल का गैप हो, स्कॉलरशिप से क्या लेना देना है, ज़ाहिर सी बात है। करिश्मा वर्मा विद आंसू जी के ट्रिक, थैंक्स सर जी, मेरे दो सौ पैंसठ नंबर हैं और कैटेगरी हमारी जो है वो एससी है, सब्जेक्ट हमारा आर्ट्स है, फीमेल हूँ, क्या मुझे कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? देखिए लिस्ट आपकी थोड़ी देर में जारी हो रही है, जो मैंने आपको नंबर बताए हैं 350 प्लस साइंस और 330 आर्ट्स। अब कितने हमारी बातों में कितनी सच्चाई है ये तो आपको कुछ समय के बाद फिर पता चल जाएगा। मुश्किल से 15 से 20 मिनट का वेट कर लीजिए आप। Raju Meena, sir form sir form corruption बाईस हज़ार जमा होने के बाद होगा क्या? बाईस हज़ार जो है आपकी फ़ीस है, कॉलेज फीस। जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा राजू मीना जी, कॉलेज अलॉट होने के बाद बाईस हज़ार आपको फीस जमा करनी होगी, फिर इसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। Anmol Bishnoi, sir first list कब आएगी? फर्स्ट लिस्ट कुछ समय के बाद ही आ रही है, परेशान मत होइए, पाँच बजे आप लोगों की लिस्ट आ रही है। अगला कमेंट्स आया है एक नज़र स्टेटस, सर जी मैं जयपुर से हूँ, मैंने बीए और एमए से किया हूँ, बीएड कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? तो उस कॉलेज में माइग्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं? दूसरा सवाल, हाँ मैंने नॉन कॉलेज पढ़ाई की है, फिर लोग टीसी कहाँ से लाएँ? प्लीज़ रिप्लाई ज़रूर कर देना सर जी। देखिए टीसी जो है आपकी जो पुरानी है, अब मानते हैं कि आपने बीए मतलब एमए प्राइवेट आपने किया है, वो बात अलग है फ़िलहाल, लेकिन आपके पास टीसी होगी तो किसी और कॉलेज की, वो टीसी लगा दीजिए, ठीक है। रियाज हक, इसके दो सौ छियालीस नंबर, बहुत ही ज़्यादा कम नंबर हैं आपके। क्या मुझे और राजस्थान मैंने कर कॉलेज तो आपको मिल जाएगा, लेकिन आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। मोटिवेशनल शायरी, सर जल्दी बताइएगा कि लिस्ट कब तक आ जाएगी। पाँच बजे लिस्ट आ रही है आपकी, मैंने बता दिया है आपको, क्योंकि मैंने अभी वेबसाइट जब मैंने चेक की है वेबसाइट, तो वेबसाइट के माध्यम से अभी जस्ट हमको अभी पता चला है। सर जी मेरा मेरे दो सौ दो सौ छिहत्तर नंबर हैं, इकतालीस कॉलेज में भरी हूँ, कैटेगरी हमारी एससी है, सब्जेक्ट हमारा आर्ट्स है, क्या हमको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा? आपके पहले वीडियो में कमेंट्स कर रहा हूँ, रिप्लाई में सर। दो सौ छिहत्तर नंबर हैं। हाँ कॉलेज तो आपको मिलेगा, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना होगा। फर्स्ट लिस्ट में तो कोई चांस नहीं कि आपको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिलेगा। अगला सवाल आया है ऊधम सिंह जी का, इनका सवाल है तीन सौ सात नंबर है हमारे, कैटेगरी हमारी मतलब फीमेल है, सब्जेक्ट हमारा आर्ट्स है, ठीक है।
ओबीसी 307 नंबर, बहुत ही ज़्यादा कम नंबर हैं आपके। पूजा जी का कमेंट्स आया है, पूजा कुनामत, सर ओबीसी से पीटीटी में 350 नंबर हैं, आर्ट्स से हूँ, क्या आपको कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? जी हाँ मिल जाएगा, फर्स्ट लिस्ट में आपको कॉलेज मिल सकता है, थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। सर लिस्ट कितनी बजे तक जारी होगी और कॉलेज रिपोर्टिंग में टीसी ज़रूरी है क्या सर? देखिए कॉलेज रिपोर्टिंग करते हैं और कहीं पर भी आप एडमिशन लेते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि टीसी की ज़रूरत पड़ेगी, इसमें कोई शक नहीं है। और लिस्ट जो है आपकी पाँच बजे आ जाएगी, परेशान बिल्कुल मत होइए आप, ठीक है। अगला सवाल आया है बच्चे का, सर मैंने राजस्थान, मैंने और राजस्थान नहीं किया है, मैंने दो ज़िले अट्ठानवे कॉलेज फिल किया हूँ, दो सौ तिरासी नंबर हैं, बहुत ही ज़्यादा कम नंबर हैं। सर लिस्ट रात के दो बजकर पैंतालीस तक आएगी, नहीं पाँच बजे आएगी। ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। सोनू मीना, साइंस हो जाएगा तीन सौ अड़सठ में, जी हाँ हो जाएगा। अगला कमेंट्स आया है कि ब्लू, ब्लू टास्क गेमिंग क्यों सबको कम मार्क्स पर भी पागल बना रहा है तेरे अनुसार? देखिए इसके बात करने का लहजा क्या है सर, इसका ये किस तरीके से बात कर रहा है। एक काम करते हैं, इसको ब्लॉक कर देते हैं ताकि ये भविष्य में कभी भी हमें कमेंट्स ना कर पाए। ऐसे लोगों को मैं पहले ब्लॉक करता हूँ जो उस तरीके से कमेंट्स करते हैं। ये कितना मूर्ख इंसान है, ये बोल क्या रहा है, ये कम मार्क्स पर भी पागल बना रहा था तेरे अनुसार 200 वालों को भी नंबर हो जाएंगे केवल व्यूज़ के लिए। देखिए ये, ये गधा क्या बोल रहा है, इस गधे को, को समझ में नहीं आता कि व्यूज़ के लिए वीडियो बनाता हूँ, ये साला चूतिया है, छोड़ो इसको। रीता व्यास, वैसे इस ऐसे शब्दों का हमको प्रयोग तो नहीं करना चाहिए, क्या करूं जब ऐसे कमेंट्स मैं देखता हूं तो ऑटोमेटिक ऐसे शब्द निकलने लगते हैं मुंह से कि लोग बोलते हैं कि व्यूज़ के लिए वीडियो बनाता हूं। देखिए हद हो गई चूतिया पाकी। अगला कमेंट्स आया है, इसने लगभग करीब मेरे ख्याल में <laughs> दो से तीन कमेंट्स किए हैं। हर कमेंट्स में इसका जो लहजा है बात करने का बहुत ही ज़्यादा घटिया है इसका। ब्लू टास्क गेमिंग, ये सारा चूतिया है, हटा हटाओ इसको। विक्रम गुर्जर जी का कमेंट्स आया, सर जी अपवर्ड मूवमेंट करने के बाद दूसरा कॉलेज मिलता है क्या सर? जी हाँ, अगर आपने, अगर देखिए आज आपकी कॉलेज लिस्ट आ रही है, ठीक है, अगर उस लिस्ट में अगर आपका नाम हो जाता है और आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है, अगर वो कॉलेज आपको पसंद नहीं आता है, ठीक है, तो आप उस स्थिति में अपवर्ड मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आपको जैसे कि आपको दूसरा कॉलेज मिल जाता है, ठीक है, दूसरा कॉलेज मिलने के बाद ना तो आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराने होंगे, ना तो आपको फीस जमा करनी होगी, ठीक है। सीधे जाके आपको सीधे एडमिशन लेना है, वहाँ पे अपना नाम लिखा देना है, बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है। अगला कमेंट्स आया सुभाष जी का, सर दूसरी लिस्ट कब तक आएगी? एस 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 सर मेरी सर मेरी एम ए फाइनल हो चुकी है, अभी क्या उसी की मार्कशीट लगे? मार्कशीट नहीं लगेगी फ़िलहाल। अगर आपने एम ए फाइनल किया है, ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगेगी। मैं आपको बता देना चाहता हूँ ग्रेजुएशन की मार्कशीट। जय जी का कमेंट्स है, सर फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? अवर्ड मूवमेंट कराया, अब भी कॉलेज में बाईस हज़ार फीस जमा करनी पड़ेगी। देखिए दोबारा नहीं जमा करनी पड़ेगी क्योंकि फर्स्ट लिस्ट जो है आपकी पाँच बजे आ रही है। अगला कमेंट्स देख लेते हैं। सर कॉलेज अलॉटमेंट के बाद अगर कॉलेज में रेगुलर जाना ज़रूरी है क्या सर? देखिए अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो वहाँ के रूल्स और रेगुलेशन जो है वो अलग होंगे और गवर्नमेंट कॉलेज के जो रूल्स और रेगुलेशन होते हैं वो अलग होते हैं। तो सरकारी कॉलेज अगर आपको मिलता है तो सरकारी कॉलेज कॉलेज में आपको डेली जाना होगा, ठीक है। अगर प्राइवेट कॉलेज होता है तो आपको आपको वहाँ पर कुछ पैसे जमा करने होंगे, वहाँ तो आपका आराम से हो जाएगा, जाएँ या ना जाएँ वो आपके ऊपर है फ़िलहाल। तो काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आए थे फिलहाल। हाँ अगला कमेंट्स आया है अपना अंदाज, सर मेरी जाति प्रमाण पत्र 2017 का है, क्या नया बनवाऊं? जी हाँ बिल्कुल बनवाना पड़ेगा आपको नया। मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूँ। महेश गुर्जर जी बोल रहे हैं तीन सौ छाछठ एम एस सी साइंस इकहत्तर कॉलेज चुन चुकूँ चुना है मैंने, क्या हमको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिलेगा? जी हाँ बिल्कुल मिलेगा, कोई शक नहीं इसमें, बिल्कुल मिलेगा आपको। थोड़ी देर में आपको पता चल पता भी चल जाएगा क्योंकि पाँच बजे लिस्ट आ रही है। तो देखिए लिस्ट आने के बाद आप अपने नंबर जरूर कमेंट बॉक्स में कीजिएगा कि किन किन बच्चों का हो गया है, कि कितने नंबर में हुआ है। हमको तो पता चले कि हमने जो भी आपको बातें बताई हैं, मेरी बातों में कितनी सच्चाई है और कितना झूठपन है, ठीक है। देखिए लिस्ट आने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कितने नंबर में कॉलेज अलॉट हुआ है, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा सभी बच्चे कमेंट्स कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो अगला जो हमारा वीडियो आएगा उस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितने नंबर में आप लोगों को कॉलेज अलॉट हुआ है। आरती जी का कमेंट्स आया है, पहले तो बोला सर आपने कि एक लाख सात हज़ार के आसपास सीट हैं और फॉर्म एक लाख नौ हज़ार भरे गए हैं, तभी कॉलेज नहीं मिला, कम वालों को क्यों पागल बना रहे हो बच्चों से? देखिए आरती जी, सबसे पहले तो आपकी जो भाषा शैली जो है आपकी, उस भाषा शैली को आप पहले चेंज कीजिए, ठीक है ना। तो मैं आपसे पैसा लेता हूँ, तो आप इस भाषा शैली को, मतलब कहने का मतलब है आप इस भाषा शैली को थोड़ा सा सही कीजिए। आप टीचर की तैयारी कर रही हैं, आप पर शोभा नहीं देता है। जो बातें मैं बताता हूँ वो बातें बिल्कुल सही होती हैं। इससे पहले मैं चार वर्षीय वालों के लिए वीडियो बनाता था, उसमें किसी बच्चे ने ऐसे कमेंट्स नहीं किए थे कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या सच बोल रहा हूँ। देखिए हमें शर्म आती है नहीं आती है वो बात अलग है कि हमें कितनी शर्म आती है, मैं पागल बनाता हूँ और कितना पागल नहीं बनाता हूँ, ये तो लिस्ट आने के बाद पता चल जाएगा आपको आरती जी फिलहाल। लेकिन आपसे इसकी उम्मीद हमको नहीं थी कि आप इस भाषा का प्रयोग करेंगे, क्योंकि मैंने आपके प्रीवियस ईयर के जो आपके कमेंट्स हैं, मैंने सारे आपके कमेंट्स पढ़े थे, आपने कभी ऐसा कमेंट्स नहीं किया है। फर्स्ट टाइम ऐसा आप कमेंट्स कर रहे हैं। फिलहाल मैं आपको भी ब्लॉक कर रहा हूँ ताकि आप भविष्य में कभी भी कमेंट्स ना कर पाएँ। क्षमा करना आरती जी, मैंने आपको ब्लॉक कर दिया, आप भविष्य में कभी कमेंट्स नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले कमेंट्स की। सुनीता जी का कमेंट्स आया, थैंक यू सो मच मेरे कमेंट्स का रिप्लाई करने के लिए।
अभिषेक शर्मा जी का कमेंट्स आया, तीन सौ अठहत्तर नंबर है इनके, क्या कॉलेज होम डिस्ट्रिक्ट में मिल जाएगा? जी हाँ बिल्कुल मिलेगा आपको कॉलेज होम डिस्ट्रिक्ट में, नंबर आपके बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो ठीक है, अगर लिस्ट अगर जारी की जाती है तो कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताएगा और सभी बच्चे बताएं कि कितने नंबर पर कॉलेज अलॉट हुआ है। ठीक है, हमारी बात में कितनी कितनी सच्चाई है और कितना झूठपन है ये आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। फिलहाल तो चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।